जी अचली मैं तो फिल्म में एक special appearance ही कर रही हूँ, एक special song के लिए आई हूँ लेकिन ये फिल्म की script मैंने पहले भी सुनी थी, इसके director धीरच जी है उन्होंने ये script मुझे एक बार सुनाई थी, तो बहुत ही अलग script है, बहुत ही नया concept है और बहुत अच्छे से shoot करेंगे मुझे पूरी guarantee है और सेट पे आई हूँ, तो माहौल देखके भी लग रहा है कि बहुत अच्छे से shoot कर रहे है तो आम शुर बहुत अच्छी फिल्म बनने वाले, आप लोगो के बीचे एक बहुत अच्छी फिल्म बहुत जल्द आएगी जी मेरा किर्दार वही मैं एक special song के लिए आई हूँ इस film में, तो एक special entry कर रही हूँ पस जी ये film produce कर रहे हैं, co-produce कर रहे, अच्छी दो लोग produce कर रहे हैं एक तो जो फिल्म के हीरो हैं वो ही producer है और अनिल काबरा जी इस film को produce कर रहे हैं, मैंने पहले भी उनकी फिल्म में काम किया है और हमेशा बहुत अच्छा experience रहता है उनके साथ काम करने का, बहुत ही lavish film बना रहे हैं जैसे कि हम सब जानते हैं कि हम मुंबई में future studio में हम लोग shooting कर रहे हैं और बहुत ही expensive location है, तो यहां पर पिछले 8-10 दिन से उनकी shooting चल रही है, आगे भी 2-3 दिन का काम बाकी है तो बहुत ही अच्छे और भव्य तरीके से इस film को बनाया जा रहा है और जितनी मेहनत कर रहे हैं वो दिखेगा screen पर, बहुत खुबसूरत लगेगी film देखने में बहुत ही अच्छी और entertaining film है और हर film के बारे में हमारा मानना यही होता है हम जो भी film पढ़ते हैं या देखते हैं हमारा उसमें यही देखना होता है कि entertainment के साथ-साथ audience के लिए कोई अच्छा message जा रहा है कि नहीं और इस film में भी विल्कुल वैसे ही twists and turns है, बहुत entertaining drama है और लेकिन film जब end होती है तो एक बहुत ही अच्छे message के साथ audience theater से बहार निकलेंगे या film देखना खतम करेंगे अपने phones पर तो बहुत अच्छी कहानी है और regular नहीं है बहुत ही नया concept है और audience को बहुत पसंद आएगा मड़म और बात कीज़े आपकी आने वाले film जब इस time किन film में अब गयाता है जी अभी actually हमारी film बहुत सारी ready है मुकदर का सिकंदर release होने पर है और हम शूट करें निरहुआ दे लीडर की Romeo Raja हमारी film शूट हो के complete है वो भी आएगी अगले साल होली दिवाली सारी बड़ी बड़ी dates already blocked हो गई है और उन में से तीन फिल्मों का तो निर्मान पूरी तरह complete हो चुका है और वो भी बहुत ही different concept है एक हम लोग education mafia के उपर film कर रहे हैं Romeo Raja कैसे लोग अपने private schools चलाने के लिए सरकारी स्कूल के बच्चों को क्या-क्या तकलीफे जहलनी पड़ती है उसके उपर कहानी है वो भी एक normal league से हट के film है बहुत अच्छी लगेगी लोगों को I'm very sure बहुत मेहनत की है उस film में मैने और दिनेश जी ने और फिर निरहुआ दा लीडर बनके ready है यह वो बहुत ही हद तक ऐसी कहानी है जो society में एक normal लड़का normal life जीने की कोशिश कर रहा है और उससे कोई ऐसा काम हो जाता है जिससे वो public की नजर में आ जाता है, politicians की नजर में आ जाता है तो वो कैसे अपने आपको stand कर रहाता है इस society में और कैसे समाज में एक अच्छा नेता बनके समाज को सुधारने की कोशिश करता है वो film है तो ऐसी कई सारी film में lined up है फिर हम अगले साल shoot करने जा रहे है निरहुआ रिक्ष मैं यही कहूंगी जैसा कि मैंने कहा कि यह बहुत ही entertaining script है और I'm sure कि इसके जितने punches मैंने पढ़े हैं जब पढ़के ही मुझे इतनी हची आ रही थी और मुझे इतना अच्छा लग रहा था तो जब audience देखेंगे तो उनको और भी मजा आएगा तो मैं यही कहूंगी कि प्ली एके जी बहुत अच्छे आर्टिस्ट हैं और उनके साथ मने पहले भी काम किया है और हमेशा सीन को बहुत अच्छे से डेवलप कर देते हैं और उनका comedy timing बहुत अच्छा है तो इसमें भी बहुत अच्छा रोल उनोंने किया है और वेरी एंटर्टेनिंग लाइक अल्वेस और ये सुप साथ 12 में में म honored जक्तर। आया झामका हैज आर्ट्सू है और पिल गैसल्वेस।